आज के इस video में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि online challan kaise pay किया जाता है। अगर आपका या आपके किसी कस्टमर का किसी ट्रैफिक रूल को वायलेट करने पर challan cut होता है, चाहे टू व्हीलर का हो या फोर व्हीलर का हो, उसको आप online pay कर सकते हैं। अक्सर लोग challan pay करने में देरी करते हैं, जिससे वो challan court में चला जाता है और उसको online pay करने का ऑप्शन खत्म हो जाता है। कोर्ट में challan जाने के बाद उन्हें ज्यादा एनर्जी और ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है, इसलिए जितनी जल्दी हो सके आपको challan pay करना चाहिए। सो इस video में मैं आपको challan चेक करने का और उसको online pay करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। challan चेक करने के लिए और उसको online pay करने के लिए आपको इस पोर्टल पर आना होगा। इसका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। challan चेक करने के लिए आपको तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। या तो आप अपना डीएल नंबर डालकर challan चेक कर सकते हैं, या फिर आप अपना व्हीकल नंबर डालकर challan चेक कर सकते हैं। अगर आप व्हीकल नंबर के थ्रू challan चेक करना चाहते हैं तो आपको व्हीकल नंबर के साथ साथ ही चेसिस नंबर या इंजन नंबर भी डालना होगा। ये आरसी पर लिखा हुआ होता है। इसके बाद ये कैप्चा फिल करके गेट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो अगर आपके व्हीकल पर कोई challan कटा हुआ है तो वो आपके सामने आ जाएगा। और अगर आपको challan नंबर पता है तो आप challan नंबर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर challan नंबर डालेंगे, ये कैप्चा फिल करेंगे और गेट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आपके सामने challan की डिटेल्स आ जाएगी। जिसके नाम से challan कटा है वो आप यहाँ देख सकते हैं। गाड़ी का नंबर आप यहाँ देख सकते हैं, challan नंबर यहाँ आ जाएगा। किस स्टेट में और किस डेट को कट हुआ है वो आप यहाँ देख सकते हैं। कितने अमाउंट का challan है वो आप यहाँ देख सकते हैं। और यहाँ आप इसका स्टेटस देख सकते हैं कि ये पे हो गया है या पेंडिंग है। अगर आपको challan प्रिंट करना है तो आप इस प्रिंट आइकन पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आप challan को प्रिंट कर सकते हैं। इसमें आपको challan की सारी डिटेल्स मिल जाएगी। challan में आपको व्हीकल के साथ ही ड्राइवर का फोटो भी मिल जाएगा और नीचे आप देख पाएंगे कि challan क्यों कट हुआ है। जैसे कि ये challan कट हुआ है हेलमेट न पहनने की वजह से एक हजार रुपए का challan. तो challan pay करने के लिए आप पे नाउ पर क्लिक करेंगे। इसमें आपको कोई भी एक मोबाइल नंबर डालकर सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके नंबर पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। ओटीपी डालकर सबमिट करेंगे। इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। आपके सामने challan की डिटेल्स आ जाएगी। आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसमें आपको पेमेंट के काफी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप अपने debit card, credit card, internet banking और यूपीआई से भी challan pay कर सकते हैं। अगर आपको यूपीआई से पे करना है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। डेबिट कार्ड से पे करना है तो यहाँ क्लिक करेंगे और अगर आपको इंटरनेट बैंकिंग से पे करना है तो यहाँ क्लिक करेंगे। इसमें आप अपना बैंक चूज करेंगे। जैसे कि मुझे एचडीएफसी बैंक की इंटरनेट बैंकिंग से पे करना है तो मैं HDFC bank चूज कर लूंगा। इसके बाद मेक पेमेंट, इसके बाद आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालकर पेमेंट कंप्लीट करेंगे। आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं पेमेंट डन सक्सेसफुली। इसके बाद आप यहाँ क्लिक करेंगे, चालान का पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। आप यहाँ से रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपकी पेमेंट रिसिप्ट है कि आपने चालान पे कर दिया है। इसको आप प्रिंट करके अपने कस्टमर को दे सकते हैं। इसके बाद अगर आप इस पोर्टल पर अपना चालान नंबर डालकर गेट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो इसमें आप स्टेटस देख सकते हैं, डिस्पोज हो चुका है और यहाँ पर रिसिप्ट प्रिंट करने का ऑप्शन भी आ गया है। यहाँ से भी आप पेमेंट रिसिप्ट प्रिंट कर सकते हैं। सो इस तरह से आप online challan pay कर सकते हैं। चालान कटने के बाद आपको 60 डेज का टाइम मिलता है उसको online pay करने के लिए। अगर आप 60 डेज में उसको online pay नहीं करते हैं तो वो चालान court में चला जाता है, तब आपको court में जाकर उसको पे करना होता है। तो I hope कि video आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आपको video पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं।